नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके चैनल S S C exam warrior पर। दोस्तों S S C G D constable में रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन का आज तीसरा दिन है। किस तरीके से रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन कंडक्ट कराए गए उसकी रिपोर्ट मैं आप लोगों को रेगुलर वीडियोस में दे रहा हूं। इस वीडियो में हम पॉइंटों को डिस्कस करेंगे, किस किस पॉइंट पर ज़्यादा कैंडिडेट क्वालिफाई किए जा रहे हैं और कौन से पॉइंट ऐसे हैं जहां पर क्वालिफाइड का रेशो बहुत कम है। देखिए दोस्तों, S S C G D constable का जो रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन चल रहा है, इसमें सेंटर्स की जो रिपोर्ट आई है, किसी किसी सेंटर्स पर पच्चीस प्लस भी कैंडिडेट क्वालिफाइड हैं और कुछ सेंटर्स ऐसे हैं जहां मात्र पाँच से छः कैंडिडेट ही क्वालिफाइड हो पाए। तो इस तरीके से रिपोर्ट सभी सेंटर्स की डिफरेंट आ रही है और कुछ तो ऐसे देखने को मिल रहा है, अगर किसी सेंटर पर पाँच से छः तो नेक्स्ट डे भी उस पर सात आठ ऐसे कैंडिडेट क्वालिफाइड हुए। मेडिकल डॉक्टर की कमी है या फिर क्या दिक्कत है वो तो सेंटर पर ही पता होगा। ये जो रिपोर्ट है ये सभी स्टेटों से आई है और एक स्टेट के अंदर अगर अलग अलग सेंटर्स हैं तो अलग अलग सेंटर से अलग अलग रिपोर्ट देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर अगर फाइनल कट ऑफ की बात की जाए तो फाइनल कट ऑफ में कहा नहीं जा सकता कि किस स्टेट की कट ऑफ ज़्यादा इंक्रीज़ कर सकती है, कौन सा स्टेट ऐसा होगा जिसकी स्टेट कट ऑफ कम इंक्रीज़ करेगी, क्योंकि फाइनल कट ऑफ जब आप लोगों की क्रिएट होगी तो उसमें डिफरेंट डिफरेंट फैक्टर्स होंगे जिसके ऊपर फाइनल कट ऑफ बनाई जाएगी। जैसे आप लोगों का स्टेट कौन सा है, आप लोग बॉर्डर एरिया से हैं, नक्सल एरिया से हैं, कितने कैंडिडेट डी एम ई में क्वालिफाइड हुए, कितने आर एम ई में क्वालिफाइड हुए, final merit list में कितने कैंडिडेट हैं जो कट ऑफ में फाइट करेंगे, ये सभी डिफरेंट फैक्टर्स होंगे। तो अभी आप लोग कट ऑफ पे ध्यान मत दीजिए, अभी पहले आप लोग रीमेडिकल कंप्लीट हो जाने दीजिए, इसके बाद कट ऑफ पे डिटेल्स एनालिसिस आप लोग को हमारे चैनल पर मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे सेंटर्स से ये भी रिपोर्ट है कि नॉक नी में और फ्लैट फुट में भी कैंडिडेट को क्वालिफाई किया जा रहा है। मैंने आप लोगों को रिपोर्ट भी दिखाई थी, उसमें भी आप लोगों को क्लियरली शो होगा कि इन पॉइंटों में भी कैंडिडेट क्वालिफाइड हो रहे हैं। सबसे जो मुश्किल दौर होता है रीमेडिकल के अंदर, यानी मुश्किल पॉइंट होता है रीमेडिकल के अंदर, वो यही होता है जो फ्लैट फुट वाले कैंडिडेट होते हैं और नॉकनी वाले कैंडिडेट होते हैं उनको क्वालिफाइड करने में मुश्किल आ जाती है, क्योंकि फ्लैट फुट और नॉकनी ऐसी प्रॉब्लम है जिसको ठीक नहीं किया जा सकता। थोड़ा बहुत सही हो जाएगा एक्सरसाइज के माध्यम से, लेकिन डॉक्टर्स अपने अलग अलग तरीके से चेक करते हैं तो वहाँ पर प्रॉब्लम पकड़ी ही जाती है। तो इसका मतलब यही हो सकता है कि इन कैंडिडेट को गलत मेडिकल एग्जामिनेशन लिया गया था डी एम ई के टाइम पर और इसको इनको पॉइंट ना होते हुए भी पॉइंट दे दिया गया था। तो ऐसा हो सकता है कि इस कारण से ही नॉकनी और फ्लैट फुट में कैंडिडेट ज़्यादा जो है पास हो रहे हैं। डी एम ई कितना टफ हुआ था वो तो आप लोगों को ही पता है। डी एम ई में मात्र फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा रेशो देखने को नहीं मिला था, लेकिन आप लोगों का जो री मेडिकल है उसने सारी कसर को कंप्लीट कर दिया है। री मेडिकल काफ़ी ईजी हो रहा है।
More than sixty percent candidate qualified हो रहे हैं पर डे। सभी सेंटर्स के एवरेज की बात कर रहा हूँ मैं, किसी किसी सेंटर्स पर नाइन्टी प्लस भी क्वालिफाइड हो रहे हैं। तो आप लोग एवरेज देखें तो सिक्सटी परसेंट कैंडिडेट ही जो है क्वालिफाइड होंगे रीमेडिकल में फाइनल के अंदर। अभी तो रीमेडिकल शुरुआत हुआ है, अभी ज़्यादा रिपोर्ट आई नहीं है, लगातार रिपोर्ट आएंगी, उसके अकॉर्डिंग आप लोगों को कंप्लीट एनालिसिस भी मिलता रहेगा। दोस्तों यहाँ के आई के पॉइंट में अगर किसी को सिक्स बाय सिक्स और सिक्स बाय नाइन में जिनको रीमेडिकल दिया गया था, यहाँ पर क्लियर कट है कि जो सिक्स बाय नाइन वाले कैंडिडेट हैं उनको भी क्वालिफाई किया जा रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है। रीमेडिकल ज़्यादा टफ नहीं हो रहा है। कुछ कैंडिडेट ऐसा बोल रहे हैं कि दलालों के कारण इस तरीके से आप लोग रीमेडिकल में ज़्यादा क्वालिफाइड हो रहे हैं। लगातार कमेंट में देख रहा हूँ, ऐसे कमेंट भी आप लोग आ रहे हैं। दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है, किसी भी सेंटर पर किसी भी तरीके का दलालों का काम नहीं चल रहा है, तो ऐसा आप लोग बिल्कुल ना सोचें। जो कैंडिडेट आप उनको भी सोचिए जो क्वालिफाइड हुए हैं, आर एम ई में फिट हुए हैं, तो वो फिट ही होंगे जब जाके फिट हुए हैं, उनको भी final merit list में आना है। आपकी तरह ही वो भी एक अभ्यर्थी हैं, एस्पिरेंट्स हैं SSC gd के। दोस्तों यहाँ पर एल्बो एंगल के अंदर अभी मेरे एक दोस्त थे वो क्वालिफाइड कर दिए हैं, तो एल्बो एंगल के अंदर भी उनको फिट किया गया है, तो काफ़ी अच्छी बात है। एक्सरसाइज के माध्यम से भी रीमेडिकल को क्वालिफाई किया जा सकता है। तो अगर आप लोगों को SSC gd constable में रीमेडिकल दिया है, किसी भी पॉइंट के अंदर रीमेडिकल दिया है और आपको रीमेडिकल के लिए एक से डेढ़ मंथ अभी है, क्योंकि छप्पन दिन रीमेडिकल चलने वाला है। और किसी कैंडिडेट को एल्बो एंगल, फ्लैट फुट और आप लोगों को नौकनी में भी रीमेडिकल दिया है, तो वो समझ जाइए उनको भी क्वालिफाई किया जा रहा है। सिर्फ आप लोग को डेली एक्सरसाइज करनी है, जिन रूल्स को आप लोगों को फॉलो करना है वो रूल आप लोग को यूट्यूब पे मिल जाएंगे। इन सभी पॉइंटों के ऊपर डिटेल्स वीडियो आप लोग को यूट्यूब पे मिल जाएंगी, तो वहाँ उनको सर्च कर कर आप लोग देख सकते हैं किस तरीके से इन पॉइंटों को कवर किया जा सकता है। देखिए जब भी ये पॉइंट देते हैं तो कुछ ना कुछ एम एम का आप लोग को देते हैं, कितना एम एम इनका बो लेग था, इस तरीके से आप लोगों को बताया जाता है। तो अगर उसमें भी आप लोग कवर कर लेते हैं, चार पाँच एम एम को भी आप लोग अगर कवर कर लेते हैं, तो वहाँ पर डॉक्टर काफ़ी अच्छी तरीके से आप लोग का रीमेडिकल ले रहा है। अगर आप लोग अंदर इंप्रूवमेंट भी दिखती है, डी एम ई से आप लोग आर एम ई में इंप्रूवमेंट दिख रही है, तो भी वो आप लोगों को क्वालिफाई कर रहे हैं। तो इससे बढ़िया बात नहीं हो सकती दोस्तों रीमेडिकल के लिए कि आप लोग की रीमेडिकल की इतनी अच्छी खबर आ रही है। जब हम आप लोग को रीमेडिकल में डी एम ई के टाइम में आप लोग को रिपोर्ट देते थे कि काफ़ी कम कैंडिडेट क्वालिफाइड हो रहे हैं, forty percent fifty percent candidate qualified हो रहे हैं, तो काफ़ी निराशाजनक बात होती थी क्योंकि जो कैंडिडेट इतने मुश्किल से दौर में पेपर पास करिए, उसके बाद आप लोगों ने फाइनल कट ऑफ में अच्छे अच्छे खासे मार्क्स लेकर आप लोग मेडिकल में आए और यहाँ पर बाहर हो जाएँ तो हमें पता है कितना बुरा लगता है। दोस्तों आप लोगों का रीमेडिकल बहुत अच्छे तरीके से कंडक्ट हो रहा है, मोटिवेट रहिएगा, आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं देखने को मिल रही है। जो कैंडिडेट क्वालिफाइड हो रहे हैं, कितने कैंडिडेट क्वालिफाइड हो रहे हैं, कितने डिस्क्वालीफाइड हो रहे हैं, उसके रिगार्डिंग फोर्टीन तारीख की मैंने आप लोगों को डिटेल्स वीडियो दे दी थी। फिफ्टीन तारीख की मेरे पास अपडेट पड़ी है, आप लोग की एक साथ ही मैं आप लोग को अपडेट दूंगा। आप लोग की तीन चार दिन की एक, एक साथ अपडेट इकट्ठी हो जाएगी, तो सभी सेंटर्स की अपडेट मैं आप लोगों को एक साथ प्रोवाइड करा दूंगा। आप लोग के ज़्यादा पॉइंट इस का रिगार्डिंग आ रहे थे कि किस किस पॉइंट के अंदर क्वालिफाई किया जा रहा है, किस पॉइंट के अंदर डिस्क्वालीफाई किया जा रहा है। दोस्तों बी पी हुआ, आई हुआ, फ्लैट फुट हुआ, नॉकनी हुआ, एल्बो एंगल हुआ, चाहे आप लोग किसी भी पॉइंट के अंदर आप लोग को री मेडिकल दिया है तो सभी पॉइंटों के अंदर फिट के कैंडिडेट के आप रेशो मिल रहा है, सभी को फिट किया जा रहा है। सभी को फिट करने का मतलब है सभी पॉइंटों में फिट हो रहे हैं कैंडिडेट। ऐसा कोई भी पॉइंट नहीं है जिसके अंदर जो है अनफिट हो रहे हैं। अगर आप लोग की रीमेडिकल अपील को एक्सेप्ट किया गया है तो सोच समझ कर ही एक्सेप्ट किया गया है, सभी पॉइंटों में फिट किए जाते हैं कैंडिडेट। ऐसा कोई भी पॉइंट नहीं है जिसमें कैंडिडेट को अनफिट किया जा रहा है, क्योंकि डॉक्टर की भी गलती हो सकती है कई बारे में। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोगों का रीमेडिकल एग्जामिनेशन कंडक्ट हो रहा है, काफ़ी स्मूथ ढंग से रीमेडिकल एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जा रहा है। दोस्तों रीमेडिकल की अगर बात करें, रीमेडिकल एग्जामिनेशन की, कैंडिडेट को मॉर्निंग में ही वहाँ पर उपस्थिति देनी होती है। साढ़े सात तीस का आप लोगों का टाइम है, तो सात तीस को ही आप लोगों को मॉर्निंग में एडमिट कार्ड के साथ वहाँ उपस्थित होना पड़ता है और आठ बजे तक भी आप लोग को एंट्री की जा रही है रीमेडिकल सेंटर के अंदर। सबसे पहले जब आप लोग रीमेडिकल एग्जामिनेशन में जा रहे हैं तो आप लोगों को कोविड नाइन्टीन का एक छोटा सा टेस्ट लिया जा रहा है। जैसे आप लोगों का टेम्परेचर को चेक किया जाएगा या फिर आप लोगों के सिम्टम्स चेक किए जाएंगे, किसी को कोई खांसी जुकाम तो नहीं है, तो इस तरीके से सिम्टम्स को चेक किया जा रहा है। और जब आप लोगों को उपस्थिति दी जा रही है, दो मीटर की डिस्टेंस का आप लोग ध्यान रखिएगा, दो मीटर की डिस्टेंस सभी से बना के रखनी है, किसी से बातचीत नहीं करनी है, गुट में एक साथ नहीं रहना है। कैंडिडेट को मास्क कैरी करना है ऑल टाइम। ये आप लोग को जो है, जो भी आप लोग के पॉइंट हैं ये आप लोग को ज़रूर ध्यान रखने हैं। जब भी आप लोग रीमेडिकल एग्जामिनेशन में एग्जामिनेशन कर सकते हैं, वरना आप लोगों को वहाँ से भेजा भी जा सकता है। अभी तक कोई ऐसी रिपोर्ट देखने को नहीं मिली है, लेकिन दोस्तों आप लोग ज़रूर ध्यान रखिएगा, कोविड नाइन्टीन के जितने भी आप लोग के रूल हैं उनका ज़रूर पालन कीजिएगा। जिस भी फोर्स में आप लोग जा रहे हैं, डिसिप्लिन सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है किसी भी फोर्सेस के अंदर, तो उसका आप लोग पालन अभी से बना, बनाए रखें तो अच्छा होगा। दोस्तों आप लोग का रीमेडिकल एग्जामिनेशन में किसी भी तरह की कोई भी आप लोगों की कमी नहीं देखने को नहीं मिल रही है। अगर कोई आप लोग को डिमोटिवेट कर रहा है तो आप लोग को गलत इन्फॉर्मेशन दे रहा है। दोस्तों आप लोगों को रीमेडिकल की सारी अपडेट हमारे चैनल पर मिलती है। जो आप लोगों के कमेंट थे वो मैंने आप, आप लोगों के कमेंट को इस वीडियो में ले लिया है, किस तरीके से रीमेडिकल एग्जामिनेशन किस किस पॉइंट में किस तरीके से लिया जा रहा है।
तो रहेंगी।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की अपडेट के साथ। जब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।